हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं विजय पूनिया और आप देख रहे हैं Vijay Education. तो प्यारे बच्चों, हरियाणा में BSc नर्सिंग,पैरामेडिकल और फिजियोथेरेपी, इन तीनों ही कोर्सेज के लिए सेकंड राउंड की काउंसलिंग स्टार्ट हो गई है। इस बार सेकंड राउंड काउंसलिंग में बहुत बड़े बदलाव हुए हैं। इस बार नियमों में काफ़ी कुछ चेंजेस हुआ है। इस बार बच्चों राउंड सेकंड के बाद राउंड थर्ड होगा और उसमें भी आपको जो है बहुत कुछ बदलाव देखने को मिलेगा। इस बार सिक्योरिटी फीस के रूप में पाँच हजार रुपये और गवर्नमेंट के लिए मेरे दोस्तों एक हजार रुपये और प्राइवेट के लिए पाँच हजार रुपये चार्ज किए जा रहे हैं। ऐसा पहली बार हो रहा है कि इस बार बहुत कुछ नया हो रहा है। तो इसलिए बच्चों पूरी गाइडलाइन को समझना है, कॉलेज चॉइस फिल करने का पूरा प्रोसेस अगर समझना है तो ये वीडियो जरूर देखना। इसमें मैं स्टेप बाय स्टेप कॉलेज कैसे फिल करना है, कैसे डिलीट करना है, कैसे अपग्रेड करवाना है, कैसे फीस पेड करनी है, हर एक स्टेप मैंने बोर्ड पे ऑलरेडी पहले ही लगा रखा है। आप इस वीडियो को देखने के बाद अपने मोबाइल से खुद की चॉइस भर पाओगे, इतना आसान मैं कर देने वाला हूं प्यारे साथियों। तो आप सबसे पहले तो देखिएगा कि हमारा जो राउंड सेकंड स्टार्ट हुआ है इसका शेड्यूल क्या आया है। ये बेटा शेड्यूल है, आप देख सकते हैं, है ना। जो राउंड सेकंड है बेटा, ये इस राउंड सेकंड के लिए कॉलेज की चॉइस फिल करने की जो लास्ट डेट है वो हमारी नौ अक्टूबर है, है ना बेटा। तो आपको नौ अक्टूबर दो हज़ार चौबीस रात बारह बजे तक चॉइस फिल कर देनी है। ये डेट आपको सभी को याद रखनी है। नौ अक्टूबर जो है बेटा लास्ट डेट है, ध्यान रखना। आपके काम की डेट यही है बेटा। देखो सात अक्टूबर से नौ अक्टूबर तक आपकी चॉइस फिलिंग होगी। ग्यारह अक्टूबर को अलॉटमेंट आएगा। ग्यारह से तेरह अक्टूबर तक कॉलेज की फीस जमा होगी ऑनलाइन और चौदह से सत्रह अक्टूबर तक PGIMS रोहतक में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद में बेटा आपको डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवा के तुरंत जो भी कॉलेज मिला है उसमें जाके ज्वाइन करना पड़ेगा। तो सबसे पहले चॉइस फिल करना है। चॉइस फिल करने के बाद सीट अलॉट होगा, इसलिए फीस जमा करनी है। तो पहले चॉइस फिल, फिर फीस जमा करनी पड़ेगी, फिर डॉक्यूमेंट वेरीफाई करने पड़ेंगे, फिर कॉलेज जाके ज्वाइन करना पड़ेगा। चार स्टेप है, choice filling, then fees deposit, then document verification, then college joining, है ना। चार स्टेप है इसमें बच्चों।
दो स्टेप ऑनलाइन है, दो स्टेप ऑफलाइन है। मतलब कि चॉइस फिलिंग ऑनलाइन होगी, आपकी फीस जमा ऑनलाइन होगी, लेकिन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपको खुद ऑफलाइन रोहतक की पीटीबीडी शर्मा यूनिवर्सिटी में जाना पड़ेगा, मतलब PGIMS रोहतक में जाना पड़ेगा आपको। डॉक्यूमेंट वेरीफाई कराने के बाद, जैसे आपने मान लो डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवाया पंद्रह अक्टूबर को, तो सोलह को अपना कॉलेज जाके ज्वाइन कर लो, है कि नहीं? बिल्कुल। अब बेटा देखो, देखें अब हम बात कर रहे हैं कि भाई ये जो सेकंड राउंड की काउंसलिंग है इसमें कौन पार्टिसिपेट कर सकता है। देखो बेटा मैंने कुछ पॉइंट लिखे हैं कि भाई सेकंड राउंड के अंदर कौन भाग ले सकता है। बहुत ही आसान भाषा में सारी चीजें आपको इस वीडियो में बताऊंगा। प्लीज इस वीडियो को शेयर करना, आप मेरा निवेदन है, स्टेटस पे डालना, एक भी डाउट नहीं रहेगा ये वीडियो देखने के बाद। देखो बेटा यहां पर सबसे पहला पॉइंट है कि इस सेकेंड राउंड की काउंसलिंग में सभी बच्चे भाग ले सकते हैं, ऑल कैंडिडेट पार्टिसिपेट, सभी बच्चे भाग ले सकते हैं, है ना। इसका क्या मतलब है सर? इसका ये मतलब है कि जिन बच्चों ने सीईटी 2024 वाला एग्जाम दे रखा है और जिनके अच्छे मार्क्स है, 60 प्लस स्कोर है, वो सारे बच्चे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इसका मतलब ये है कि जिन्होंने राउंड फर्स्ट करवा रखा है और कॉलेज ज्वाइन कर रखा है वो भी भाग ले सकते हैं कॉलेज अपग्रेड करवाने के लिए। और जिनको राउंड फर्स्ट में कॉलेज मिला था लेकिन कॉलेज ज्वाइन नहीं किया, नॉट ज्वाइन, वो भी भाग ले सकते हैं। नेक्स्ट, ऐसे बच्चे जिन्होंने राउंड फर्स्ट करवाया लेकिन नॉट अलॉट कॉलेज, जिनको कॉलेज ही नहीं मिला राउंड फर्स्ट में, वो भी भाग लेंगे। फ्रेश स्टूडेंट, न्यू स्टूडेंट जिन्होंने फर्स्ट राउंड ही नहीं करवाया वो भी भाग लेंगे। यहां तक कि अगर कोई रिजाइन किया हुआ कैंडिडेट है और वो भी अगर भाग लेना चाहता है तो वो भी एक बार लॉगिन करके चेक कर लें, क्योंकि मैंने किसी रिजाइन बच्चे का चेक नहीं किया है, बाकी सभी का चेक कर लिया है। ओके जी हाँ। अब देखो बेटा, अब बात यह है कि सेकंड राउंड का क्या चार्ज है और कॉलेज कैसे चेंज होगा, सब कुछ बताता हूं। देखो बेटा, राउंड सेकंड, फर्स्ट राउंड में आपकी कोई फीस नहीं लगी थी बेटा काउंसलिंग की, लेकिन सेकंड राउंड के अंदर फीस लगेगी। और वो कैसी फीस है बेटा? सिक्योरिटी फीस लगेगी आपकी। और ये सिक्योरिटी फीस किस तरह की है बेटा? ये रिफंडेबल फीस है, मतलब ये रिफंड होगी आपकी। ये फीस आप ही की है, ये लोग सिक्योरिटी पर्पज से ले रहे हैं, बाद में आपको रिफंड कर देंगे, है ना। लेकिन इसकी भी कुछ नियम और शर्तें हैं। अब एक बच्चा मान लो उसे कॉलेज कौन सा ज्वाइन करना है, उसे केवल गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए। केवल कैसा कॉलेज चाहिए? गवर्नमेंट। तो अब जब आप चॉइस भरोगे और चॉइस में अगर केवल गवर्नमेंट भरना चाहते हो, आपको प्राइवेट नहीं लेना, तो आपकी सिक्योरिटी फी लगेगी एक हजार रुपए। कितनी बेटा? एक हजार रुपए फीस लगेगी। ओके।
और जो बच्चा केवल प्राइवेट भरना चाहता है, जिसके नंबर बहुत कम आए हुए हैं, तो जो केवल प्राइवेट भरेगा उसकी सिक्योरिटी फी लगेगी पांच हजार। और अगर कोई बच्चा अपने चॉइस फिलिंग के दौरान पहले गवर्नमेंट और बाद में प्राइवेट, मतलब दोनों ही भरेगा, अगर कोई बच्चा गवर्नमेंट कॉलेज भी भरेगा चॉइस में और प्राइवेट कॉलेज भी भरेगा, मतलब दोनों कॉलेज, दोनों टाइप के कॉलेज अगर भरेगा, तो उस बच्चे को फीस कितनी देनी पड़ेगी बेटा? उस बच्चे को पांच हजार प्लस एक हजार यानी कितनी? छह हजार रुपये ऑनलाइन पे करने हैं। मैं फिर कह रहा हूं, ये रिफंडेबल फीस है, है ना। अगर आपको कॉलेज अलॉट नहीं होता है तो ये रिफंड हो जाएगी, और अगर कॉलेज अलॉट हो जाता है बेटा तो कॉलेज फीस में एडजस्ट हो जाएगी। ओके जी हाँ, ये सभी की लगेगी। जो कॉलेज अपग्रेड कराना चाहता है, चेंज कराना चाहता है, उसकी भी लगेगी। जिसको फर्स्ट राउंड में कॉलेज नहीं मिला था उसकी भी लगेगी। जो भी सेकंड राउंड कराएगा सभी की लगेगी, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से हो, ऑल स्टूडेंट जो भी सेकंड राउंड करवाएगा उन सब की लगेगी। ओके जी हाँ। अगला पॉइंट, क्या ये फीस रिफंड होगी? जी हाँ। कब रिफंड होगी? ये जो पांच हजार प्लस एक हजार, ये जो फी है ना बेटा, ये बिल्कुल रिफंड होगी यदि कॉलेज अलॉट नहीं हो तो। अगर कॉलेज अलॉट नहीं होता है, नहीं हो तो, अगर कॉलेज अलॉट नहीं हुआ तो रिफंड हो जाएगी, है ना। और अगर अलॉट नहीं हुआ और मान लो आप थर्ड राउंड में चले गए, अभी सेकंड राउंड में मान लो किसी को अलॉट नहीं हुआ और फीस पेड की हुई है, तो आप थर्ड राउंड में आपको दोबारा नहीं देनी पड़ेगी, है ना। थर्ड राउंड जब करवाओगे तो दोबारा नहीं देनी है, ठीक। अब मान लो किसी को थर्ड राउंड में भी नहीं मिला कॉलेज, तो फिर रिफंड हो जाएगी आपके खाते में। कौन सा खाता? फॉर्म भरते समय एक अकाउंट नंबर दिया था ना, उसमें रिफंड होगी, ठीक है ना, बिल्कुल जी। चलो भाई, अब है कॉलेज की फीस। कॉलेज की फीस तो आपको पता ही है, दो टाइप की है, अलग अलग कोर्सेज में अलग अलग है। किसी कोर्सेज में जैसे BSC नर्सिंग में और बीपीटी में गवर्नमेंट की बीस हजार है, प्राइवेट की साठ हजार रुपये है। अगर कोई बच्चा है, मान लो उसने रिजाइन कर दिया, कॉलेज क्या कर दिया, रिजाइन कर दिया, तो उसको भी फॉर्म भरते समय जो अकाउंट नंबर दिया हुआ है उसमें वो पेमेंट रिफंड होगा। वेरी सिंपल, कोई दिक्कत नहीं। चलो जी, next point, upgradation, college change कैसे होगा? बहुत ही सिंपल है बेटा।
अपग्रेडेशन यानी कॉलेज चेंज पहले तो होगा किसका, जिस बच्चे को फर्स्ट राउंड में कॉलेज मिला था और फर्स्ट राउंड में आपने फीस जमा करा दी, फीस जमा कराने के बाद डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवाए, डॉक्यूमेंट वेरीफाई कराने के बाद कॉलेज ज्वाइन कर लिया। अगर फर्स्ट राउंड वाला कॉलेज ज्वाइन किया हुआ है और ये कॉलेज अगर आपको पसंद नहीं है तो आप सेकंड राउंड में भाग लेंगे। और बच्चा जैसे ही कोई बच्चा जिसके फर्स्ट राउंड में कॉलेज अलॉट हो चुका है और कॉलेज ज्वाइन किया हुआ है, जैसे ही आप सेकंड राउंड में भाग लेंगे तो इसी को ही अपग्रेड कहते हैं। लेकिन जितने भी बच्चे सेकंड राउंड में भाग लेंगे, कॉलेज की चॉइस आपको नई भरनी पड़ेगी, ध्यान रखना, पुराने वाली कॉलेज चॉइस वैलिड नहीं है। तो राउंड टू के अंदर ये एक नियम सभी पे लागू होगा, राउंड टू में सभी को सभी को फ्रेश मतलब न्यू न्यू चॉइस भरनी होगी। समझ में आई बात? सभी को फ्रेश चॉइस भरनी होगी, सभी को चॉइस अपनी पसंद के अनुसार भरनी है। अपने पसंद के अनुसार आप कोर्स और कॉलेज दोनों ही भर पाओगे। आप मान लो ऐसा भी कर सकते हो कि मान लो पहले गवर्नमेंट कॉलेज भर दिए BSC नर्सिंग के, आप ऐसा भी कर सकते हो कि इसके बाद गवर्नमेंट कॉलेज भर सकते हो आप पैरामेडिकल के। आप ऐसा भी कर सकते हो कि इसके बाद आप गवर्नमेंट कॉलेज भर दो फिजियोथेरेपी के, है ना, और इसके बाद मान लो आप प्राइवेट कॉलेज भर दो BSC नर्सिंग के, ऐसे भी कर सकते हो। तो क्या सर अलग-अलग कोर्सेज की अलग-अलग सिक्योरिटी फी है? बिल्कुल भी नहीं। जब आप गवर्नमेंट भरोगे, चाहे तीनों कोर्सेज का भरो, हजार रुपए ही लगेंगे, और जब आप प्राइवेट भरोगे तो पांच हजार लगेंगे, टोटल छह हजार। ओके जी हाँ, लेकिन चॉइस सभी को भरनी पड़ेगी। तो सर जो अपग्रेड कराएगा उसको भी नई चॉइस भरनी है क्या? हाँ, जिस कॉलेज में आप चेंज कराना चाहते हैं उन कॉलेज के नाम आपको चॉइस में भरने हैं, है ना। तो बेटा जिनको चेंज कराना है उनको क्या करना है, राउंड टू, राउंड टू की काउंसलिंग करानी है। मतलब कि आपको वेबसाइट पे जाना होगा, लॉगिन करना होगा, लॉगिन करके और अंदर कॉलेज की चॉइस भरनी है। लॉगिन करके पेमेंट करनी है, फी भरनी पड़ेगी। पे करने के जस्ट बाद सिक्योरिटी फी पे करनी है, पे करने के बाद आपको कॉलेज की चॉइस भरनी है। कॉलेज चॉइस सर जो पहले भरी हुई है वो नहीं चलेगी क्या? बिल्कुल। अब आप अपने पसंद के अनुसार भरो। तो सर हम कितने कॉलेज भर सकते हैं अपग्रेडेशन के अंदर? आप एक भी भर सकते हो, दो भर सकते हो, तीन भर सकते हो और ज्यादा भी भर सकते हो। भाई जिन कॉलेज में आपको चेंज होना है, मान लो आपका सपना है कि भाई मुझे तो इसी में जाना है, एक कॉलेज में ही, तो वो एक ही भरो। जैसे मान लो आपका सपना है कि मुझे जाना है इंडस कॉलेज में, अभी मान लो आपको केवीएम मिला हुआ है, आपके दिमाग में ये है कि मुझे जाना तो इंडस में है, इंडस नहीं मिलेगा तो मेरे को केवीएम ही रखना है। तो अभी आपको मान लो फर्स्ट राउंड में क्या मिला हुआ है, केवीएम, सेकंड राउंड में किस में जाना है, इंडस में, इंडस में चेंज कराना तो इंडस भर दो। अब अगर कोई फालतू के और कॉलेज भर दोगे तो फालतू वाले मिल जाएंगे, मिल जाएंगे और फिर कहोगे सर मेरे को तो चेंज नहीं करना, तो ऐसा नहीं होगा। अगर कोई बच्चा अपग्रेड करवाता है और अगर कॉलेज आपका अपग्रेड हो जाता है तो फिर वो ज्वाइन करना पड़ेगा। अगर ज्वाइन नहीं करोगे तो पाँच हजार रुपये आपके चले जाएंगे, फिर थर्ड राउंड की काउंसलिंग में फिर पाँच हजार देने पड़ेंगे। समझ में आई बात? मैं ये पॉइंट भी यहाँ लिख रहा हूँ। देखो, यदि चेंज नहीं हुआ तब तो एक जो फर्स्ट राउंड में मिला हुआ है वही कॉलेज रहेगा, है ना। यदि अपग्रेड नहीं होता है, अपग्रेड नहीं होता है तो इसका मतलब तो पुराना कॉलेज सेफ रहेगा, ओल्ड कॉलेज आपका क्या रहेगा, सेफ रहेगा, कोई दिक्कत ही नहीं है। और अगर चेंज हो गया तो चेंज होने पर, चेंज होने पर नया कॉलेज ज्वाइन करना होगा, न्यू कॉलेज ज्वाइन करना होगा, क्योंकि पुराने कॉलेज की सीट कैंसिल हो गई। और अगर ज्वाइन नहीं करते हो तो, अगर ज्वाइन नहीं करोगे तो पाँच हजार रुपये जब्त हो जाएंगे। ज्वाइन नहीं करने पर, ज्वाइन नहीं करने पर सिक्योरिटी क्या हो जाएगी, जब्त, है ना, याद रखना। और ज्वाइन कर लिया तो, ज्वाइन कर लिया तो सिक्योरिटी जो है वो फीस में एडजस्ट हो जाएगी, और अगर फीस कम है आपके कॉलेज की तो रिफंड हो जाएगी। ओके, हाँ, अगर सर हम ज्वाइन ना करें चेंज होने के बाद भी, तो क्या हम थर्ड राउंड करा सकते हैं? बिल्कुल करवा सकते हो, बस इतना ही है कि ये सिक्योरिटी जब्त हो जाएगी, फिर यहाँ नई सिक्योरिटी देनी पड़ेगी। ओके जी हाँ, चलो जी। अब अगर कोई बच्चा सर पहली बार, तो कॉलेज चेंज वाला समझ में आ गया। अगर कोई बच्चा फर्स्ट टाइम सेकंड राउंड करा रहा है, न्यू कैंडिडेट है कोई और वो सेकंड राउंड करवा रहा है, या कोई ऐसा बच्चा है जिसको फर्स्ट राउंड में अलॉट नहीं हुआ, अलॉट नहीं हुआ है ना, जिसको राउंड फर्स्ट में अलॉट ही नहीं हुआ, या जिसने राउंड फर्स्ट में ज्वाइन नहीं किया, ज्वाइन नहीं किया।
तो सर जो ऐसे बच्चे हैं, या तो जो पहली बार करवा रहे हैं काउंसलिंग, या जिनको राउंड फर्स्ट में कॉलेज मिला ही नहीं, या जिनको राउंड फर्स्ट में मिला था और ज्वाइन नहीं किया, सर क्या ऐसे बच्चे अगर सर इनको राउंड टू में कॉलेज मान लो अलॉट हो गया, कॉलेज अगर अलॉट हुआ और सर अगर इन बच्चों ने कॉलेज ज्वाइन कर लिया तो क्या इनको थर्ड राउंड में कॉलेज चेंज का मौका मिलेगा? जी हाँ, बिल्कुल थर्ड राउंड में आप अपग्रेड करवा पाओगे, है ना। और अगर सर ये बच्चे जो कॉलेज मिलता है अगर ये छोड़ दें तो भी थर्ड राउंड करवा सकते हैं? हाँ करवा सकते हो, ठीक है ना, बिल्कुल जी। ठीक है भाई, मेरी बात समझ में आ गई आपके? मैंने कहा है कि आपको अगर कॉलेज अलॉट हुआ और कॉलेज ज्वाइन किया आपने तो आप थर्ड राउंड के अंदर उस कॉलेज को थोड़ा बहुत चेंज भी करा सकते हो अगर कराना चाहो तो। मेरा सुझाव यही है कि राउंड टू में जो भी कॉलेज मिले उसको ज्वाइन जरूर करना चाहिए, ज्वाइन जरूर करना चाहिए, है ना, बिल्कुल जी। चलो जी, इसके बाद college change after second round, क्या सेकंड राउंड के बाद भी कॉलेज चेंज होगा? इसका आंसर है यस होगा। अगर कोई थर्ड राउंड में अपग्रेड कराना, कराना चाहेगा तो होगा। सर थर्ड राउंड कौन करवा सकता है? जो सेकंड राउंड में कॉलेज ज्वाइन करेगा वो। भाई जो बच्चा सेकंड राउंड में ज्वाइन करेगा वो थर्ड राउंड करवा पाएगा। और, और जिसको राउंड टू में कॉलेज नहीं मिलेगा, राउंड टू में कॉलेज नहीं मिला, वो बच्चा भी थर्ड राउंड करवाएगा, है ना। हाँ जी, चलो भाई, इतनी बात समझ में आ गई क्या? बिल्कुल आ गई। अब मैं चॉइस फिलिंग करवा के भी आपको बताता हूँ कैसे होती है चॉइस फिलिंग। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सब कुछ बताता हूँ, वेबसाइट ओपन करके सारी चीजें। पहले तो चॉइस फिलिंग कौन सी वेबसाइट पे होगी? U H S R C E T admission dot in, okay, ये वेबसाइट है। किसी भी बच्चे को चॉइस फिलिंग से रिलेटेड कोई भी दिक्कत होती है तो ये बेटा मेल आईडी है किसकी? PGIMS की, help at the rate U H S R C E T admission dot in. ये बच्चों PGIMS की, PGIMS की ईमेल आईडी है, ओके। इसमें आप टेक्निकल सपोर्ट ले सकते हैं, कोई भी अगर पेमेंट वगैरह फंस जाता है आपका, कुछ भी दिक्कत होता है तो इस पे आप मेल कर देना, ओके। चलो जी, अब बेटा आप कैसे लॉगिन करोगे और कैसे काउंसलिंग कराओगे? तो सबसे पहले UHSR की वेबसाइट पे जाओगे। ये लो जी, वेबसाइट पे आ गए UHSRCET। फिर क्या करोगे? एप्लीकेंट लॉगिन पे क्लिक करोगे। फिर क्या करोगे? अपना एप्लीकेशन आईडी डालोगे और पासवर्ड डालोगे, ये जो सिक्योरिटी कोड है ये इधर डालोगे और फिर लॉगिन करोगे। पासवर्ड भूल गए तो, तो रीसेट पासवर्ड पे क्लिक कर देना।
रीसेट पासवर्ड पे क्लिक करोगे तो यहाँ रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है, यहाँ डेट ऑफ बर्थ डालनी है, यहाँ एक सिक्योरिटी क्वेश्चन है, सात प्लस एक कितना होता है आठ, ऐसा अलग अलग क्वेश्चन हो सकता है। ओके बेटा, बिल्कुल जी। तो आप लोगों को लॉगिन करना है। जैसे ही अब आप लॉगिन करोगे बेटा, तो लॉगिन करने के बाद अगले सारे स्टेप मैंने ऑलरेडी एडवांस में बोर्ड पे लगा रखे हैं। जैसे ही आप लॉगिन करोगे तो आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, जानते हो क्या? आप जैसे ही लॉगिन कर लोगे ना बेटा, तो आपसे इस तरह का क्वेश्चन पूछा जाएगा। देखो, do you want to apply for round two counselling, क्या आप सेकेंड राउंड की काउंसलिंग करवाना चाहते हैं? यहाँ सेलेक्ट स्टेटस लिखा हुआ आएगा, तो यहाँ आएगा यस और नो, दो ऑप्शन आएंगे। अगर करवाना चाहते हैं तो यस पे क्लिक कर लेना, यस पे क्लिक करके फिर सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना। ओके बिल्कुल। फिर क्या करना है सर, तो आपने यस पे क्लिक किया, बिल्कुल किया, फिर सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर दिया, फिर आगे चलो, फिर आगे चलो। अब अब ये ऑप्शन आएंगे आपके सामने। देखो इतनी बढ़िया जानकारी आपको कोई नहीं बताएगा, मैं दावे के साथ कह रहा हूं बेटा, है ना, ये चीजें कोई नहीं बताएगा। अब देखो बेटा, अब इस तरह से ओपन होगा, इसके बाद इस तरह से आगे ओपन होगा। आपने क्या किया यहाँ पे, यस किया। अब इधर आएगा select institute type, select institute type. अब यहाँ पे क्या होगा इंस्टीट्यूट टाइप में, अब देखो यहाँ पहले ही पहले लिखा हुआ आएगा government oblique government aided, government aided, एक ऑप्शन ये होगा। फिर होगा only private college, only private college, और तीसरे ऑप्शन में होगा गवर्नमेंट एंड प्राइवेट बोथ, मतलब दोनों। ऐसे तीन ऑप्शन होंगे आपको। जिनको गवर्नमेंट कॉलेज ही चाहिए वो एक number option government and aided पे कर देना क्लिक, जिनको केवल प्राइवेट चाहिए वो प्राइवेट पे कर लेना क्लिक, और जिनको गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों ही भरनी है वो दोनों वाले पे कर लेना क्लिक। क्लियर? तो क्लिक करोगे फिर क्या करना है, फिर यहाँ पे देखो ये पॉइंट लिखा हुआ है सिक्योरिटी डिपॉजिट अमाउंट, कितना अमाउंट लगेगा, हजार रुपए गवर्नमेंट के लिए, पांच हजार रुपए प्राइवेट के लिए, और बोथ गवर्नमेंट एंड प्राइवेट। अब बच्चों देखो इन्होंने ये लिखा है कि five thousand for private college और both government and private college. हो सकता है बेटा गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों के लिए आपके पांच हजार ही कट सकते हैं, ऐसा भी हो सकता है। गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों ही कॉलेज जब आप भरोगे, ऐसा भी हो सकता है कि आपके छह हजार नहीं कटे, केवल पांच हजार कटे, क्योंकि ऐसा लिखा हुआ है यहाँ पे one thousand for government and five thousand for private और बोथ कॉलेज।
इसका ये भी मतलब हो सकता है या तो पाँच हजार कटेंगे, ये छह हजार, आप चेक कर लेना, है ना। ठीक है, चलो अब बेटा इतना काम कर लिया आपने, कॉलेज सेलेक्ट किया, मान लो आपने गवर्नमेंट सेलेक्ट किया, फिर क्या करोगे, फिर ये टिक करोगे, ये चार पॉइंट है, इनको टिक करना है। क्या पॉइंट है? In case I am allotted any seat in round two counselling then my allotted seat in round first shall be instant cancel. ये कह रहा है कि राउंड टू में अगर आपको सीट मिलती है तो फर्स्ट राउंड वाली कैंसिल हो जाएगी, अगर आप अपग्रेड कराते हो तो वो तो होगी। I will submit fresh choice to participate in round two, my choice filled in round first will be automatically cancel. देखो पहले राउंड में जो आपने चॉइस भरी थी और अगर आपको कॉलेज नहीं मिली तो अब आपको दोबारा ही चॉइस भरनी पड़ेगी। अगर आप कॉलेज चेंज करा रहे हो तो भी सारी चॉइसें दोबारा भरनी है, जैसे भी भरो। सर क्या पहले भरी थी फर्स्ट राउंड में वही सीक्वेंस रखना जरूरी है क्या? कोई जरूरी नहीं, अब आप नई चॉइस भरोगे अपने हिसाब से, ठीक है। तो इतनी बात है, ये चारों ही पॉइंट पे टिक करना है, कुल मिला के बात ये है। फिर नीचे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है, ओके सर कर देंगे। इसके बाद सर क्या करना है, जैसे ही सेव एंड कंटिन्यू पे आप क्लिक करोगे तो कौन सा ऑप्शन आएगा सर, बताता हूं आपको, अभी रुकिए आप। जैसे ही आप सेव एंड कंटिन्यू पे क्या करोगे बेटा, जैसे ये सेव और कंटिन्यू पे जैसे ही क्लिक किया, ये इस तरह से ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। देखो मैंने इस बच्ची का कोई फॉर्म भरा है तो मैंने यहाँ पे केवल only for government and government aided पे किया है क्लिक। आप दोनों बहुत गवर्नमेंट एंड प्राइवेट पे कर लो, है ना। जिनके नंबर कम है वो तो बहुत गवर्नमेंट एंड प्राइवेट दोनों पे ही करना बेटा। ओके अब बेटा देखो, देखें मैंने फिर ये चारों ऑप्शन टिक किए हुए हैं, देखो आप, ये मैंने चारों ही ऑप्शन टिक किए, दिख रहे हैं आपको येलो कलर के। फिर इन, अब देखो फिर मैंने सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर दिया। ओके जैसे ही मैंने क्लिक किया है बेटा, जैसे ही मैंने सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक किया है, ऊपर लिखा हुआ आ रहा है are you sure to submit your second round registration form. ये सेकेंड राउंड का रजिस्ट्रेशन है बेटा। ओके ये कह रहा है क्या आप श्योर हो, तो मैंने कहा बिल्कुल श्योर है। मैंने ओके पे क्लिक कर दिया। ओके पे क्लिक करते ही मेरे को पेमेंट का ऑप्शन आया। ऐसे अब मुझे पेमेंट करना है, मुझे क्या करना है अब पेमेंट करना है बेटा, है ना। जी हाँ, अब मुझे क्या करना है बेटा, पेमेंट करना है। अब देखो पेमेंट में सारे ऑप्शन आएंगे आपके पास। कौन से सारे, देखो एक तो आएगा नेट बैंकिंग का, फिर डेबिट कार्ड मतलब एटीएम कार्ड का नंबर डाल के आप कर सकते हो, फिर यूपीआई, यूपीआई वाला सबसे बढ़िया है बेटा, इसमें किसी भी आपके पिताजी की भाई की यूपीआई आईडी लिख के भी पेमेंट कर सकते हो। और एक यहाँ क्यूआर कोड का ऑप्शन आएगा, क्यूआर कोड, क्यूआर कोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो क्यूआर कोड से पेमेंट हो जाएगा। मैंने तो क्यूआर कोड पे क्लिक करके ही किया। ये जैसे आप यूपीआई पे क्लिक करोगे ना तो यहाँ आएगा क्यूआर कोड, आप क्यूआर कोड पे क्लिक कर देना। क्लिक करते ही इस तरह से एक क्यूआर कोड दिखेगा, उसे स्कैन करना और पेमेंट हो जाएगा तुरंत।
ठीक है ना। तो क्यूआर कोड से भी कर सकते हो, यूपीआई आईडी से डाल के भी कर सकते हो। यूपीआई पे क्लिक करोगे दो ऑप्शन है, डेबिट कार्ड का मतलब एटीएम कार्ड की मदद से भी कर सकते हो। जैसे ही आपका पेमेंट हो जाएगा, यहाँ लिखा हुआ आएगा ऑनलाइन पेमेंट सक्सेस, और फिर नीचे लिखा हुआ आएगा to login again click here, मतलब अब आपको दोबारा लॉगिन करना है, मतलब आपका रजिस्ट्रेशन पूरा हो गया, रजिस्ट्रेशन कंप्लीट। तो अब रजिस्ट्रेशन में आपने क्या क्या किया, क्या क्या किया रजिस्ट्रेशन में, क्या क्या किया भाई? सबसे पहले सर हमने लॉगिन किया, ओके लॉगिन किया, आईडी पासवर्ड डाल के ओके। फिर फिर उसने हमारे से पूछा कि आप राउंड टू करवाना चाहते हो कि नहीं करवाना चाहते, हमने यस किया। फिर उसने कहा आप कौन से कॉलेज भरना चाहते हो, तो हम या तो गवर्नमेंट या प्राइवेट या दोनों जो भी है। फिर फिर सर चार ऑप्शन थे, हमने टिक किए। फिर फिर हमने सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक किया, फिर हमने ओके किया सर, फिर हमने पेमेंट किया सर। पेमेंट करते ही अब हमें दोबारा लॉगिन का ऑप्शन दिया, अब आपको दोबारा लॉगिन करना है। अब हम सर दोबारा लॉगिन कर रहे हैं, ओके। अब इस तरह से दोबारा हम लॉगिन करेंगे। पेमेंट करने के बाद फिर से लॉगिन आईडी और पासवर्ड डाल के ये सिक्योरिटी कोड डालेंगे और लॉगिन कर लेंगे। अब जैसे ही लॉगिन करेंगे दोबारा, अब हमारे सामने ऑप्शन आएगा फिल चॉइस का, फिल चॉइस का, और एक नीचे ऑप्शन आएगा एडिट फॉर्म का। किसी को फॉर्म में हल्के फुल्के बदलाव करने हैं तो भी कर सकते हो। अब फिल चॉइस का ऑप्शन आएगा बेटा, है कि नहीं, क्या आएगा? फिल चॉइस का, ठीक है। अब देखो अगर किसी बच्चे ने फर्स्ट राउंड काउंसलिंग करवा रखी है तो नीचे ऐसे लिखा हुआ आएगा counselling round first, first round अगर आपने करवाई है तो। फिर आएगा अलॉटेड कोर्स नेम, जो आपको कोर्स मिला था उसका नाम आएगा। जैसे मान लो मैं जिस बच्चे की करवा रहा हूँ उसको कोर्स नहीं मिला, अगर किसी को मान लो बीपीटी मिला है तो बीपीटी आएगा, फिजियोथेरेपी मिला है तो फिजियोथेरेपी आएगा, है ना, सॉरी <laughs> पैरामेडिकल मिला तो पैरामेडिकल आएगा, और BSC नर्सिंग मिला है तो BSC नर्सिंग आएगा यहाँ पे लिखा हुआ। फिर यहाँ कॉलेज का नाम आएगा, जो बच्चे चेंज कराना चाहते हैं उनका ओल्ड कॉलेज इधर आएगा लिखा हुआ, है ना। फिर उसकी ट्यूशन फीस आएगी, है ना। फिर यहाँ कुछ रिमार्क वगैरह आएगा जो भी है, ठीक है ना। तो यहाँ कुछ भी ऐसा हो तो आप देख लेना, उसका स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले लेना, ठीक है। हाँ जी चलो, तो अब आपको तो मेनली सेकंड राउंड का फिल करना है, फर्स्ट राउंड से तो क्या ही करना है भाई। जिनको अपग्रेड कराना है वो भी सेकंड राउंड की नई चॉइस भरेंगे, और जो पहली बार काउंसलिंग करा रहे हैं वो भी नई चॉइस भरेंगे। अब जो पहली बार काउंसलिंग करा रहे हैं, जिन्होंने फर्स्ट राउंड नहीं कराया था, उनके यहाँ कुछ भी लिखा हुआ नहीं आएगा, उनके सीधा फिल चॉइस आएगा। ओके, फिल चॉइस पे क्लिक कर दिया, बिल्कुल कर दिया सर। क्लिक करते ही ये इंटरफेस आएगा, टीम दिखा रही होगी बढ़िया तरह से। अब देखो बेटा इस तरह का इंटरफेस आएगा। इस इंटरफेस के अंदर बेटा इधर लिखा हुआ आएगा कोर्स का नाम।
इधर आप जैसे ही इस पे क्लिक करोगे ना सेलेक्ट कोर्स और ब्रांच पे, तो यहाँ सारे कोर्सेज खुलेंगे ऐसे, BSC नर्सिंग, फिर बीपीटी, फिर फिर पैरामेडिकल के कोर्स खुलेंगे, जैसे कि बीएससी ऑप्टोमेट्री, है ना, फिर बीएससी रेडिएशन एंड टेक्नोलॉजी, फिर बीएससी, अलग अलग ऐसे कोर्स होंगे, फिर बीएमएलटी, फिर ऑपरेशन थिएटर, ऐसे सारे कोर्सेज की लिस्ट खुलेगी बेटा पूरी। अब आपको कौन सा कोर्स सेलेक्ट करना है, देखो पैरामेडिकल के बहुत सारे कोर्स खुलेंगे यहाँ पे, आपको जो कोर्स सेलेक्ट करना है वो आप कर पाओगे, है ना। तो अब सबसे पहले मुझे तो BSC नर्सिंग भरना है, तो मैंने BSC नर्सिंग पे टिक कर दिया। टिक करते ही इधर BSC नर्सिंग की कॉलेज ओपन हो जाएगी। अगर मैंने पीछे गवर्नमेंट पे टिक कर रखा है तो गवर्नमेंट खुलेगी, मैंने पीछे प्राइवेट पे टिक कर रखा है तो प्राइवेट खुलेगी, दोनों पे टिक करा दो, दोनों खुलेगी, है ना, बिल्कुल। अब आपको जो कॉलेज एक नंबर पे भरनी है वो एक पे भर दो, दो पे भरनी है वो दो पे, एक बार वैसे ही भर दो रैंडम, एक बार वैसे ही भर दो, फिर उनको अप एंड डाउन कर सकते हो, नंबर वाइज अरेंज कर सकते हो, है ना, बिल्कुल। एक बार जो भरनी है वो सर्च करके फटाफट भर दो। कैसे भरें सर वो भी बताता हूँ। देखो बेटा, अब सबसे पहले कोर्स सेलेक्ट किया, फिर इधर कॉलेज पे टिक करोगे तो कॉलेज दिखेगा आपको, एक कॉलेज पे टिक करना पड़ेगा, फिर अपडेट पे क्लिक करना पड़ेगा, है ना। देखो तो पहले मैंने कोर्स सेलेक्ट किया, कोर्स सेलेक्ट किया मैंने BSC नर्सिंग, फिर मेरे को यहाँ कॉलेज दिखा तो मैंने कॉलेज सेलेक्ट किया, है ना, मैंने कॉलेज सेलेक्ट किया, फिर यहाँ लिखा हुआ आया अपडेट, तो मैंने अपडेट पे क्लिक कर दिया। जैसे ही अपडेट पे क्लिक किया ना बेटा, तो कॉलेज कुछ इस तरह से दिखने लग गया, है ना। मैंने कॉलेज सेलेक्ट करने के बाद क्या किया था, इधर अपडेट किया था, अपडेट करते ही इस तरह से कॉलेज ऐड हो गया। अब मेरे को करना है ऐड न्यू चॉइस, एक चॉइस भर दी, अब add new choice, add new choice में वही same process, add new choice पे क्लिक करते ही फिर कोर्स भरो, आप BSC नर्सिंग भर दिया, फिर अगला कॉलेज भरो, तो जैसे दीनदयाल कॉलेज भरा, फिर अपडेट करो उसको, अपडेट होगा और तो इसका कलर वाइट टाइप हो जाएगा। फिर ऐड चॉइस करो तो तीसरा यहाँ पे खुलेगा, थर्ड, है ना, और कोर्स भरो। अब मान लो किसी बच्चे को दो BSC नर्सिंग भर के फिर तीसरा अगर मान लो बीपीटी भरना है तो बीपीटी कोर्स भर दो, फिर बीपीटी का कॉलेज भर दो, इस तरह से आप भरते जाओ, है ना। एक बार वैसे ही अव्यवस्थित क्रम में भी भर सकते हो, फिर उसको रीअरेंज कर सकते हो, क्योंकि यहाँ अप डाउन का ऑप्शन है और डिलीट का भी ऑप्शन है। कोई गलत अगर भर दिया तो कोई भी कॉलेज डिलीट पे क्लिक करते ही डिलीट हो जाएगी, ठीक है, बिल्कुल। सेव पहले मत करना बेटा, एक एक कॉलेज को सेव नहीं करना है, सिंगल सिंगल कॉलेज को सेव नहीं करना है, सिंगल सिंगल कॉलेज को तो अपडेट करना है। कोर्स भरा, कॉलेज भरा, फिर अपडेट कर दो। अपडेट करने के बाद फिर ऐड न्यू चॉइस पे क्लिक करो, फिर कोर्स भरो, कॉलेज भरो, अपडेट करो, फिर add choice, course, college, update, course, college, update, है ना। ये चीज है, मतलब क्या है अरेंजमेंट क्या है, पहले ऐड चॉइस, एड चॉइस के बाद कोर्स, कोर्स के बाद कॉलेज, कॉलेज के बाद अपडेट, ऐसे करते रहो, ठीक है ना। जी हाँ, ऐसे कॉलेज ऐड होती जाएगी, ऐसे ऐड करते जाओ करते जाओ करते जाओ। जैसे मैंने ये तीन BSC नर्सिंग की भर दी, फिर मैंने ये पैरामेडिकल इन बीएससी मेडिकल टेक भर दी, फिर बीपीटी भरी, फिर पैरामेडिकल इन बीएससी रेडियोलॉजी भरी, पैरामेडिकल इन बीएससी मेडिकल लैब भरी। अब मैं और ऐसे भरता ही जा रहा हूँ। जैसे मैंने ये आठ भर दी, अब इनको मैं अप डाउन करना चाहूँ ना तो इधर ऑप्शन है। अब मान लो मुझे क्या करना है, ये सात नंबर वाली मुझे एक नंबर पे ले जानी है, तो मैं ले जा सकता हूँ। कैसे? तो ये सात नंबर वाली में ये अप लिखा हुआ है, मुझे माउस के क्लिक से इसके ऊपर एक बार दबाना है। एक बार दबाते ही ये एक स्टेप ऊपर जाएगी, फिर एक बार दबाओ दो स्टेप, फिर दबाओ, जितने तक आपको ले जाना है ले जा सकते हो। अब मान लो कोई कॉलेज है दो नंबर पे, उसे तीन नंबर पे लाना है, तो क्या करोगे, उसके सामने डाउन पे क्लिक करोगे। एक बार डाउन दबाते ही वो दो से तीन हो जाएगी। दो से चार करना है तो दो बार डाउन दबा दो। समझ में आ गई? तो इस तरह से अब मान लो कोई गलत आपने भर दी, मैंने मान लो ये मुझे इस बच्ची के ये नहीं भरनी थी, है ना, तो मैंने इनको डिलीट कर दिया फिर, है ना, मैंने इनको क्या किया, मैंने इसको डिलीट किया। कैसे? तो यहाँ डिलीट पे क्लिक किया, क्लिक करते ये डिलीट, फिर ये डिलीट पे क्लिक किया, ये भी हो गई, ये भी हो गई, ये भी हो गई। लेकिन डिलीट तभी होगी जब वो वो कॉलेज अपडेट होगी। अपडेट करने के बाद जब ऐसे वाइट दिखने लगेगी ना, तभी वो डिलीट होगी। ओके जी हाँ, तो सारी एकदम व्यवस्थित अरेंज करके फिर आपको सेव करनी है। सेव का बटन है। अब मान लो किसी बच्चे ने अगर सेव कर दी, तो सेव करने के बाद भी मॉडिफाई हो जाएगी, दोबारा बदलाव कर सकते हो, डरने की कोई जरूरत नहीं है। यूं डरना मत कि अरे मैंने सेव कर दिया, कोई दिक्कत नहीं, सेव कर दिया तो सेव करने के बाद भी एडिट हो जाएगी। जब तक हम चॉइस को लॉक नहीं करेंगे तब तक कितनी भी बार चेंज कर सकते हैं। अभी चेंज कर दिया, कल और कर दो, दिन में शाम को दस बार करो ना चेंज कॉलेजों को, है ना। बिल्कुल, ये भर दी मैंने। फिर फिर अब मैं करूंगा सेव। अब मान लो मेरे को ये तीन ही रखनी थी, तो तीन ही रखनी थी तब मैं सेव करूंगा। मैंने ऐसे तीन ये तीसरी अपडेट कर दी, अब ये अपडेट हो गई एकदम। अब मुझे एड चॉइस नहीं करना, ठीक है। तीसरी भर दी मैंने, अपडेट कर दी। अब अब बच्चों देखो, अब कोई बच्चा है, मान लो किसी ने एड चॉइस पे क्लिक कर दिया तो यहाँ कोर्स वाला खुल जाएगा। तो अब क्या करूं सर, अब तो सेव नहीं हो रही। तो भाई अगर कोर्स वाला खुल गया तो कोई भी कॉलेज भर दो, अपडेट कर दो और फिर डिलीट कर दो, ठीक है ना। अब देखो बेटा, तो अब आपके सामने तीन कॉलेज हैं, लेकिन उन कॉलेजों के आगे कोड लिखा हुआ नहीं है अभी तक।
जब तक सेव नहीं करोगे तब तक कोड नहीं दिखेंगे। देखो यहाँ पीछे सेव की हुई नहीं थी, देखो कोड दिख रहा है किसी पे, इस पे नहीं, इस पे नहीं, किसी पे भी कोड नहीं दिख रहा। क्यों? क्योंकि सेव ही नहीं की हुई थी। यहाँ आके मैंने सेव कर दी, जैसे ही सेव वाला बटन दबाया सभी के आगे कोड दिखने लग गए अपने आप, कॉलेज के कोड दिख गए अपने आप, कोड दिख रहे हैं, इसका मतलब आपकी सेव हो गई कॉलेज। अब सेव करने के बाद करनी है सबमिट। सेव करने के बाद क्या करनी है? सबमिट। अब जैसे ही सबमिट करोगे बेटा, ये देखो आपने सबमिट कर दी। सेव करने के बाद आप क्या कर रहे हो? सबमिट। सबमिट पे क्लिक करते ही लिखा हुआ आएगा are you sure to submit. मैंने कहा ओके, मैं श्योर हूं, मैंने ओके कर दिया। ओके जैसे ही करूंगा अब मेरा सबमिट वाला मामला भी कंप्लीट हो गया, सबमिट हो गई अब मेरी कॉलेज। पहले मैंने क्या किया, कोर्स भरा, कॉलेज भरी, अपडेट किया, course college update, course college update, फिर ऊपर नीचे दाएं बाएं जो करना था कर दिया, है ना। फिर मैंने सेव की चॉइस को, सेव करने के बाद मैंने सबमिट वाला बटन दबाया। सबमिट वाला बटन दबाने के बाद इस तरह से ऑप्शन खुले, ऐसे दिखेगा। पोर्टल वापस शुरुआत में आ जाएगा, जहां से शुरू किए थे आप, जहां चॉइस भरना शुरू किया था वापस वहीं आ जाएगा। अब ऐसे लिखा हुआ आ जाएगा मॉडिफाई चॉइस, लॉक चॉइस। अब वापस ऐसे लिखा हुआ आ जाएगा मॉडिफाई चॉइस, लॉक चॉइस, ऐसे लिखा हुआ आएगा, है ना। मॉडिफाई चॉइस पे अगर क्लिक करोगे तो फिर से आप चॉइस को एडिट कर सकते हो। कोई भी कॉलेज को डिलीट करो, नई कॉलेज को ऐड करो, ऐसे वापस वही कॉलेज चॉइस दोबारा एडिट कर सकते हो मॉडिफाई पे जाके। और अगर लॉक कर दी चॉइस को तो फिर आप कोई बदलाव नहीं कर पाओगे, फिर परमानेंट लॉक हो गई। अगर किसी ने लॉक नहीं किया तो, तो लास्ट डेट को ऑटोमेटिक लॉक हो जाती है, लेकिन लॉक आपको जरूर कर देना है। मान लो आज चॉइस भरी तो कल लॉक कर दो, है ना। और मैं तो कहता हूं आपने फुल एंड फाइनल अगर चॉइस भर दी है तो आज ही लॉक कर देना शाम तक कॉलेज को, है ना। लॉक करने के लिए सर कोई लॉक खरीदना पड़ेगा क्या? अरे नहीं बाबू, तुम कहीं दुकान पे चले जाओ कि कॉलेज लॉक करनी है, अच्छा सा लॉक देना है। कौन से कॉलेज लॉक करनी? PGIMS। तीन लॉक खरीदोगे, तीनों के ताले वाले लगा के मत आ जाना बाबू, हैं। हाँ ठीक है ना। हाँ अब देखो बच्चों, वो एक बच्चे का कॉल आया था कि सर Vijay Education कहाँ है? मैंने कहा तो यही है भाई, रोहतक के अंदर ही है। तो कहते सर रोहतक में है? तो सर मेरे ऑनलाइन बैच मैंने ले लिया है और अब मैं टिकट करा के वहाँ आ जाऊँ बैच लेने के लिए।
मैंने कहा बेटा बैच कोई वस्तु थोड़ी ना है जो बैग में डाल के लेके जाएंगे, ये तो ऑनलाइन है, मोबाइल में देखा जाता है। ओ सर ये बात है क्या? मैंने कहा हाँ। फिर बंदा हंसने लग गया। मुझे लगता है उन्होंने मजाक की होगी, हरियाणा वाले जो हैं वो मजाक बहुत करते हैं मेरे साथ। हाँ अब देखो भाई, तो बेटा ये बात है, तो मॉडिफाई चॉइस पे क्लिक करोगे तो अंदर मॉडिफाई हो जाएगी, और अगर कुछ भी मॉडिफाई नहीं करना है तो लॉक चॉइस पे क्लिक कर दो। लॉक चॉइस पे जैसे ही क्लिक करोगे ऐसे लिखा हुआ आएगा, ऐसे क्या लिखा हुआ आएगा सर? इस तरह से लिखा हुआ आएगा, are you sure you want to lock choice, this will result to locking of all the filled choice, editing and correction will not be allow once choice is lock. यानी लॉक करने के बाद फिर कोई करेक्शन नहीं होगा। अगर आपको कोई करेक्शन करना ही नहीं है तो ओके पे क्लिक कर दो, लॉक हो जाएगी बस। लॉक होने के बाद प्रिंट ले सकते हो आप चॉइस का, बस वेरी सिंपल। क्या किया आपने, कहाँ से शुरू किए थे ये देख लो आप, है ना भाई, यहीं से तो शुरू हुए थे। सबसे पहले ही पहले क्या किया, लॉगिन किया था, है कि नहीं? क्या किया था सबसे पहले? रजिस्ट्रेशन से शुरुआत हुई थी ना आपकी। तो ये वेबसाइट ओपन कर दी, ओपन की, ओपन करने के बाद, वेबसाइट ओपन करने के बाद यहाँ लॉगिन पे आए, एप्लीकेंट जोन पे आईडी पासवर्ड डाला, आईडी पासवर्ड डाल के क्या किया, लॉगिन किया। लॉगिन करके पहले रजिस्ट्रेशन कराया। राउंड टू कराना चाहते हो, यस। कौन से कॉलेज भरना चाहते हो, कॉलेज जो भी भरना चाहता है उस पर क्लिक कर दो। क्लिक करके चारों पॉइंट टिक करो, सेव एंड कंटिन्यू करो। सेव एंड कंटिन्यू करने के बाद बाद में पेमेंट का ऑप्शन आया है ना, बाद में कौन सा ऑप्शन आया बेटा, पेमेंट का ऑप्शन आया। तो क्या कर दिया हमने, पेमेंट कर दिया है ना। ये देखिएगा, और पेमेंट कर देने के बाद जी, और हाँ एक बात समझ लेना, पेमेंट में आप कोई भी मोड से पेमेंट कर सकते हो, है ना। तो ये देखिए, आपने यस किया, कॉलेज भरा, चारों टिक किया, सेव एंड कंटिन्यू किया, फिर पेमेंट का ऑप्शन आया, पेमेंट कर दिया, पेमेंट सक्सेस हो गया। फिर दोबारा लॉगिन का ऑप्शन आया, लॉगिन पे क्लिक किया, अपना आईडी पासवर्ड फिर से डाला, फिर फिल चॉइस पे क्लिक किया, फिल चॉइस पे क्लिक करने के बाद कॉलेज कोर्स और कॉलेज ऐड करके अपडेट करते गए। ऐड न्यू चॉइस पे क्लिक किया, फिर कोर्स भरा, कॉलेज भरा, अपडेट किया, फिर add new choice, course, college, update, add new choice, course, college, update. इतना सब कुछ करके रीअरेंज करके सेव कर दो। सेव करोगे तो यहाँ सबमिट वाला बटन आएगा, सबमिट करोगे है ना, सेव करोगे तो कौन सा बटन आएगा, सबमिट वाला बटन आ जाएगा।
है ना। सेव करते ही कौन सा बटन आ गया, सबमिट वाला बटन आ गया। और सबमिट जैसे ही कर दोगे बेटा, सबमिट जैसे ही कर दोगे तो ये बटन आ जाएगा मॉडिफाई चॉइस वाला और लॉक चॉइस वाला, है ना। मॉडिफाई अगर करना हो तो मॉडिफाई कर दो, कुछ बदलाव नहीं करना हो तो लॉक कर दो। ओके, लॉक करते ही प्रिंट का ऑप्शन आएगा। इस तरह से आपका पूरा प्रोसेस कंप्लीट हुआ। अब बात करते हैं टॉप कॉलेज की। देखो बेटा, अगर मैं बात करूं कॉलेज की तो हमारे कौन कौन सी गवर्नमेंट कॉलेज है बेटा, सीधी सी बात है बेटा, गवर्नमेंट कॉलेज BSc नर्सिंग की तो तीन ही है। कौन सी तीन कॉलेज है जी BSc नर्सिंग की? BSc नर्सिंग की ये तीन कॉलेज है गवर्नमेंट की, जिनमें बेटा government college of nursing Safidon, ये फीमेल के लिए है। फिर college of nursing PGIMS Rohtak, ये फीमेल के लिए है। लेकिन जो डीडीयू करनाल है ना, ये को एजुकेशन है, मतलब इसमें बॉयज और गर्ल्स दोनों अप्लाई कर सकते हैं। तो लड़कों को तो एक ही गवर्नमेंट कॉलेज दिखेगी, लड़कों के लिए एक ही BSC नर्सिंग की गवर्नमेंट कॉलेज दिखने वाली है, जिसका नाम है डीडीयू करनाल। ओके, लड़कों के लिए BSC नर्सिंग की एक ही गवर्नमेंट कॉलेज दिखेगी, लड़कियों के लिए तीन दिखेगी। ओके जी हाँ, तो ये तो हो गई BSC नर्सिंग की बात, है ना। अब बात करते हैं बेटा पैरामेडिकल की। पैरामेडिकल के अंदर बेटा, है ना, पैरामेडिकल में तो अलग अलग कोर्स है बेटा, है ना, लेकिन सबसे अच्छा कोर्स अगर पैरामेडिकल में कोई है तो मेरा तो बेटा यही मानना है BSC मेडिकल टेक्नोलॉजी, है ना। हाँ जी, यही कोर्स आप भरना मेडिकल टेक्नोलॉजी वाला, ध्यान रखना। तो इस कोर्स जब सेलेक्ट करोगे तो सबसे नीचे वही कोर्स है। अब बेटा देखो, इसमें एक तो कॉलेज है पीटीबीडी शर्मा PGIMS Rohtak, दूसरा गवर्नमेंट, ये गवर्नमेंट कॉलेज है। दूसरा है बेटा Kalpana Chawla government medical college Karnal, तीसरा है बेटा BPS government medical college Sonipat, तीसरा है SSKM government medical college Nalhar Nuh, ठीक है ना, बिल्कुल जी। इसके बाद में बच्चों फिजियोथेरेपी के गवर्नमेंट कॉलेज, मतलब बीपीटी के, है ना। तो फिजियोथेरेपी की अगर बात करूं तो पहला गवर्नमेंट कॉलेज कौन सा है, देखो पहला है college of physiotherapy PGIMS Rohtak, दूसरा है college of physiotherapy DDU Karnal, तीसरा है Saket college of nursing Panchkula. तो ये तीन कॉलेज है फिजियोथेरेपी के गवर्नमेंट, चार कॉलेज है पैरामेडिकल के गवर्नमेंट, तीन कॉलेज है BSc नर्सिंग के गवर्नमेंट। अगर कोई बच्चा सारे कोर्सेज भरना चाहता है, है ना, तो उसके मान लो कोई गर्ल्स कैंडिडेट है तो तीन BSc नर्सिंग के गवर्नमेंट, चार पैरामेडिकल के और तीन फिजियोथेरेपी के। बताओ कितनी चॉइस होगी अगर एक एक कोर्स भरे। एक मान लो इसमें BSc नर्सिंग भरा, एक इसमें बीएससी लैब टेक्नीशियन भर दिया और एक फिजियोथेरेपी भरा, तो उसकी चॉइस कितनी हो गई, चार और तीन सात और तीन कितनी हो गई, दस चॉइस। अब अगर मान लो पैरामेडिकल में एक आध कोर्स और कोई भरता है बच्चा, बी आर आई टी भर दे, तो उसकी चार चॉइस और हो जाएगी, तो चॉइस चौदह हो जाएगी। तो गवर्नमेंट कॉलेज की भी चॉइस बहुत सारी तय बन सकती है। अगर किसी को केवल गवर्नमेंट चाहिए, या तो BSC नर्सिंग या पैरामेडिकल या फिजियोथेरेपी, तब तो आपकी गवर्नमेंट गवर्नमेंट की चॉइस बीस पच्चीस बन जाएगी, है कि नहीं है? हाँ। अब बेटा देखो, देखें इतनी बात समझ में आ गई, बिल्कुल आ गई सर। अब बात और कौन सी करें बताओ, प्राइवेट कॉलेजों में ठीक कॉलेज कौन से हैं? देखो बेटा प्राइवेट कॉलेजों की अगर बात करें ना, तो मैं तो क्लियर कट बात कर रहा हूँ, सबसे बढ़िया प्राइवेट कॉलेजों की जब बात आएगी तो ये दो प्राइवेट कॉलेज ज़्यादा अच्छे बताए जा रहे हैं BSC नर्सिंग में। केवल BSC नर्सिंग में नहीं, पैरामेडिकल में भी। कौन से सर अच्छे बताए जा रहे हैं? एक तो आपका है M A M C, M A M C Bahadurgarh, M A M C Bahadurgarh है ना, बहादुरगढ़ झज्जर, ये केवल फीमेल कॉलेज है भाई, एम ए एम सी बहादुरगढ़। इसके बाद है M A M C, M A M C Agroha, Agroha. ये दो कॉलेज जो है बहुत अच्छे बताए जा रहे हैं गवर्नमेंट के बाद। और बताओ और अच्छे कौन से हैं? और वेद नर्सिंग कॉलेज अच्छा है बेटा, वेद नर्सिंग कॉलेज है, है ना, अब पानीपत का। और, और बेटा अगर मैं अच्छे कॉलेजों की बात करूं तो एक शहीद दीप सिंह कॉलेज है फतेहाबाद में, ये अच्छा है। और, और बेटा सरबती कॉलेज है महेंद्रगढ़ में, अच्छा है, है ना। और, और बेटा अगर हम बात करें, है ना, वेद तो दो बार आ गया, हाँ जी। अब दोस्तों इसके बाद में अगर हम बात करें ना अच्छे कॉलेजों की, तो ये आपका आरपी, आरपी करनाल है ना। इसके बाद में बच्चों सरबती की तो बात हो ही चुकी है, है ना, एम ए एम सी इन दोनों की बात हो चुकी है। बीरेंद्र सिंह कॉलेज उचाना जिंद, फिर आर आर कॉलेज, इसके बाद Indus college, KVM college, Satya college, है ना। इसी तरह से एक कैलाश कॉलेज और है, कैलाश है, है ना। और भी काफी कॉलेजेस हैं बेटा, लेकिन ये कुछ एक कॉलेज मैंने आपके सामने रखे हैं, ठीक है ना। आप जब भी कोई प्राइवेट कॉलेज भरें पहले उसे एक बार गूगल पे डाल दें, सिटी से उसका डिस्टेंस देख लें, है ना। बिल्कुल जी, ये तो मैंने कुछ नाम बताए, ठीक है ना। अब देखिएगा।
अब मैं एक आपको लिस्ट दिखा रहा हूं, इधर देखो, ये आईएनसी कॉलेज की लिस्ट है जिनकी आईएनसी की मान्यता है, है ना, बिल्कुल जी। और ये जो बच्चों आईएनसी कॉलेज की लिस्ट है ना आपके सामने, यहाँ से शुरू हो रही है। इस पे मैं एक सिर्फ दो या तीन मिनट का वीडियो बनाऊंगा बुलेट ट्रेन की स्पीड से, और ये सारे नाम उस लिस्ट में बता दूंगा, ठीक है ना। फिर भी आप कह रहे हो सर अभी की अभी बुलेट ट्रेन की स्पीड से बताओ, तो अभी सुन लो, टीम को कहूंगा केवल लिस्ट दिखाई जाए। हाँ, मैं फटाफट से बोलूंगा बेटा नाम, ठीक है ना, मैं फटाफट से ही नाम बोलने वाला हूं जिनके पास BSc नर्सिंग की आईएनसी मान्यता है, है ना। तो एक है आपका PT BD Sharma PGIMS, okay. इसके बाद है बेटा डीडीयू करनाल, ओके। इसके बाद है बेटा आपका जो आपके काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करते हैं, मैं उन्हीं का नाम बता रहा हूं, doctor JP Sharma Yamunanagar. Next Florence college, Florence college Faridabad, Florence college Faridabad. और इसके बाद है Haryana college of nursing Sirsa, Kailash institute Panchkula, MM institute Ambala, Maharaja Agrasen college of nursing Hisar Agroha, Maharshi Dayanand institute Hisar, Maharshi Markandeshwar college Ambala. हो सकता है बेटा इनमें से एक आध कॉलेज नहीं भी हो, क्योंकि एक दो ऐसे कॉलेज है जो अपने आप में यूनिवर्सिटी है तो उनका अलग सिस्टम होता है। इसके बाद में, इसके बाद में बच्चों ये भी आपकी महर्षि मार्कंडेश्वर के नाम से ही है। इसके बाद में नेक्स्ट अगर हम बात करें नेशनल कॉलेज हिसार बरवाला। इसके बाद है बेटा पीडीएम कॉलेज पीडीएम झज्जर। इसके बाद है आरआर कॉलेज गुड़गांव। इसके बाद है rural nursing training institute Sonipat. इसके बाद सत्या कॉलेज रोहतक, शहीद बाबा दीप सिंह कॉलेज फतेहाबाद, शहीद उधम सिंह कॉलेज रतिया फतेहाबाद।
Sarbati college Mahendragarh, Shri Chamatkari Sant ji college Rohtak tehsil Meham, Swami Vivekananda nursing college Yamunanagar, Ved nursing college Panipat, Yamuna college Yamunanagar. तो बस इतने कॉलेज हैं जिनके पास आईएनसी की मान्यता है। ये वो कॉलेज हैं जिनके पास आईएनसी की क्या है बेटा, मान्यता है। सरबती कॉलेज भी इनमें शामिल है, है ना। कौन सा कॉलेज शामिल है? सरबती। शहीद उधम सिंह कॉलेज भी इसी में शामिल है। और कुछ कॉलेजों के नाम तो है लेकिन वो उनके पास जीएनएम वगैरह तो है, लेकिन BSC नर्सिंग की मान्यता उनके पास नहीं है। तो ऐसे कॉलेजों के नाम मैंने इसलिए नहीं बोले क्योंकि उनके पास BSC नर्सिंग नहीं है, ठीक है ना, बिल्कुल जी। तो ये जो कॉलेजों के नाम मैंने बोले हैं, इन कॉलेजों को आप प्राथमिकता देना। अब आप कहोगे विजय सर काफ़ी कॉलेजों के नाम मिसिंग है। हाँ, काफ़ी के नाम मिसिंग भले ही हो बेटा, कुछ कॉलेजों के नाम और ऐड हो जाएंगे क्योंकि अभी तो आईएनसी की फाइनल लिस्ट नहीं आई है, ठीक है ना। हाँ जी, चलो जी। और मैं पिछले साल की जो आईएनसी की लिस्ट है 2023 वाली, वो लिस्ट एक बार ज़रूर डाल दूंगा, है ना, तो उसके हिसाब से आपको आइडिया भी लग जाएगा। नई वाली, नई लिस्ट और पिछली वाली लिस्ट दोनों ही डाल दूंगा, आप कंपेयर कर लेना, ठीक है ना। जिन कॉलेजों का नाम 2023 वाली लिस्ट में भी नहीं है और 2024 में भी नहीं है, उसको मत भरना। चलो जी बच्चों, तो आज के लिए इतना ही। सोच विचार के कॉलेज भरें, वही कॉलेज भरें जो आप लेना चाहते हैं। अब मैं क्या करूंगा, अभी तो इस वीडियो में तो मैंने चॉइस फिलिंग का प्रोसेस बताया आपको, चॉइस कैसे भरें, पेमेंट कैसे कटवाएं, है ना, गवर्नमेंट कॉलेज कौन कौन से हैं, ये मैंने चीज़ें बताई। अब एक अगला और वीडियो बनाऊंगा बेटा, उसमें मैं क्या करूंगा, उसमें मैं आपको आईएनसी के पिछले 2023 वाले 24 वाले कॉलेज बताऊंगा, अलग-अलग नंबरों पे कौन-कौन से कॉलेज भरने हैं वो बताऊंगा। आप सारे बच्चे कॉलेज आज इवनिंग तक भरना, पहले मत भरना, मैं एक दो वीडियो और डालूंगा, ठीक है बेटा। इस वीडियो को प्लीज़ हर एक हरियाणा के बच्चे के स्टेटस पे होना चाहिए। अगर आप मानते हो विजय सर ने कोई मेहनत करी है आपके लिए, तो आप सबके स्टेटस पे होना चाहिए। रात के टाइम दो बज के पैंतीस मिनट होने को है, है ना, दो बज के दस मिनट होने को है, ठीक है ना। और मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ आपके लिए बेटा, आपके लिए ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ रात के टाइम। अभी जो आप वीडियो देख रहे हो इसे बोलते हैं प्रीमियर वीडियो, प्री शूट किया हुआ है मैंने, नाइट में ये शूट किया। अब आप देख रहे होंगे इस समय मेरी किसी बैच में क्लास चल रही होगी। मैं रात भर जग के आपके लिए वीडियो बनाता हूँ ताकि आपको अगले दिन अपडेट मिल सके।
मेरा निवेदन है इस मेहनत को आप आगे बढ़ाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें। और हाँ, एक बात और बोलना चाहूँगा, और बोलना नहीं चाहूँगा, जिम्मेदारी देना चाहूँगा, और आप मेरा परिवार है तो मैं आपको जिम्मेदारी दूंगा ही। जिम्मेदारी ये है बेटा कि आपका भाई, आपका रिश्तेदार, आपका कोई भी रिलेटिव जो Haryana BSc nursing entrance exam 2025 की तैयारी करना चाहता है तो आप उन्हें Vijay Education के ऑनलाइन बैच के बारे में ज़रूर बताना बेटा। ये अपना विजय परिवार है जिसने अभी ब्रह्मास्त्र टू जीरो के नाम से हरियाणा के बच्चों के लिए एक बैच निकाला है। यह HARYANA CET का बैच है बेटा। इसकी फीस केवल आठ सौ नब्बे रुपये है, बारह महीने की वैलिडिटी है और इससे HARYana BSc NURSING की भी तैयारी हो जाएगी। एम्स BSc नर्सिंग का कोई एग्जाम देना चाहेगा या पैरामेडिकल का तो उसकी भी तैयारी हो जाएगी। तो Haryana BSc nursing, Haryana paramedical, Haryana physiotherapy, इसी तरह से AIIMS BSc nursing, AIIMS paramedical की भी एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी सेशन 2025 के लिए इस बैच से हो जाएगी। प्लीज़ इस बैच को आप ज़रूर ज्वाइन करें। इसमें एक सप्ताह बाद इस बैच में क्लास शुरू हो जाएगी 2025 के लिए। आपका छोटा भाई बहन रिश्तेदार कोई भी हो आप उन्हें ज़रूर बताना। ये helpline नंबर है nine six four nine seven two one two two nine. इसके अलावा और भी Vijay Education के helpline है, उन पे आप कॉल भी कर सकते हो। इन नंबरों पे आठ सौ नब्बे रुपये फ़ोन पे या गूगल पे करवा के भी अपना बैच चालू करा सकते हो, या सीधा Vijay Education app में जाके ब्रह्मास्त्र टू जीरो बैच को स्टार्ट कर सकते हो आप ऑनलाइन पेमेंट करके भी। ये बैच आपका कंप्यूटर, लैपटॉप, टैब सभी में चलेगा बेटा। अब देखो देखो और मोबाइल में भी चलेगा। अब जिन बच्चों ने कॉलेज ज्वाइन कर लिया है या बेटा जिनके अच्छे नंबर है और जो सेकेंड राउंड में ज्वाइन करेंगे, मैं आप सब बच्चों को कहना चाहता हूं, आप सारे विद्यार्थी इस बैच को जरूर ज्वाइन कर लें। ये एक मैंने बहुत मेहनत करके आप लोगों के लिए बैच बनाया है, फैकल्टी एडजस्ट करी है, टॉप फैकल्टी है, एम्स की जो नॉर्सेट क्रैक की हुई टीम है जो इन बैचों में पढ़ा रही है बेटा। आप लोगों के लिए इतना फायदेमंद बैच होगा। इसमें एनाटमी है, इसमें फिजियोलॉजी है, इसमें साइकोलॉजी है, इसमें सोशियोलॉजी है, इसमें नर्सिंग फाउंडेशन है, है ना। नर्सिंग की पूरी पढ़ाई जो आप दो दो लाख रुपए कॉलेजों में देते हो, लाख लाख रुपए, डेढ़ डेढ़ लाख रुपए प्राइवेट कॉलेज में देते हो, वो सेम स्टडी, वो सेम क्लासें इस बैच में आपको नौ सौ नब्बे में विजय परिवार दे रहा है। यूट्यूब के इतिहास में, ऑनलाइन कोचिंग के इतिहास में ये अपने आप में एक हिस्ट्री है बेटा। कम से कम बीस से पच्चीस हजार से कम ऑनलाइन ये बैच कहीं नहीं मिलता है। विजय परिवार ये हिम्मत रखता है ताकि हर एक बच्चा पढ़ पाए। अगर किसी कॉलेज में स्टाफ नहीं भी हो, अच्छी फैकल्टी ना मिले आपको, तो कम से कम आप पढ़ाई से वंचित नहीं होंगे। इसलिए मैंने एक छोटा सा प्रयास किया है बेटा आप लोगों के लिए, तो आप ज़रूर ज्वाइन करना, बढ़िया मेहनत करना, आज से ही पढ़ना शुरू कर देना, क्योंकि कॉलेजों में अभी क्लास शुरू होने में समय है और कॉलेज में जब क्लास शुरू हो भी जाएगी तो शुरुआती दिनों में बेटा कई बार चीज़ें समझ भी नहीं आती है, तो इस बैच के अंदर आके अपना शाम के आराम से पढ़ लोगे। कोई चैप्टर समझ में नहीं आए, इवनिंग में आके आराम से इस बैच में से पढ़ लोगे। जब हॉस्पिटल ड्यूटी लगेगी आपकी कॉलेज जब आपको हॉस्पिटल ड्यूटी पे भेजेगा तो कई बार बेटा क्लास मिस हो जाती है, रिवीजन नहीं कर पाते हो, इंटरनल एग्जाम की तैयारी नहीं कर पाते हो, तो ये बैच बहुत मददगार होगा बेटा, ठीक है ना। तो धन्यवाद, जय हिंद और वंदे मातरम। बाकी आप खुश रहें और आपकी चॉइस फिलिंग में मैं इसी तरह से हेल्प करता रहूँगा। प्लीज़ वीडियो को स्टेटस पे डालना, ये मैं सब बच्चों के देखना चाहता हूँ कि वास्तव में आप मेरी मेहनत को आगे बढ़ाते हैं कि नहीं बढ़ाते। आज मैं इसलिए ज़्यादा कह रहा हूँ क्योंकि मैंने इस वीडियो के लिए दो घंटे से ज़्यादा काम किया है। धन्यवाद, थैंक यू बेटा।